आज मैं बना रही हूँ मूंग दाल डोसा, या फिर इसे आप चीला भी, भी कह सकते हैं। ये बहुत ही इजीली बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा और ये घर की इंग्रेडिएंट से ही बन जाएगा। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। तो चलिए देखते हैं फटाफट इसकी रेसिपी। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है हरी वाली जो मूंग होती है वो मूंग लिया है मैंने। इसे रात भर हमें भिगो लेना है, ओवरनाइट सोक कर लीजिए इसे। एक कप मैंने लिया है मूंग। यहाँ पे एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने लिया है चावल। जो नॉर्मली आप चावल घर में यूज़ करते हैं वो चावल ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ले रही हूँ मैं एक जार, इसको इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसमें चावल भी डाल दीजिए जो आपने चावल भिगो कर रखा था। तो ये देखिए चावल को बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है सोख होने के लिए, आप एक से दो घंटे के लिए भी चावल डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर डाल रही हूँ मैं आठ से दस कलियाँ लहसुन की, दो हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है, इसे मैंने काट लिया है इस तरह से। अब इसमें मैं डाल रही हूँ, इसमें तकरीबन दो टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ दही। दही आप इसमें खट्टी वाली यूज़ करें। और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। पानी आप ज़रूरत के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद ये देखिए फ़ाइन पेस्ट बना लिया है मैंने इसका। अगर आपको ये ज़्यादा थिक लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। ये अभी थिक है, इसमें पानी थोड़ा सा हम और ऐड करेंगे। पहले इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए मैंने इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप के एक कर एक कप पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक टेबल स्पून नमक, एक टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ अजवाइन। अजवाइन को आप क्रश करके डालें हाथों से मसल कर। इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ़ टेबल स्पून haldi powder, half table spoon डाल रही हूँ मैं jeera powder और हाफ़ टेबल स्पून यहाँ डाल रही हूँ मैं garam masala powder. इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको लगे कि बैटर थिक है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। मिक्स करने के बाद इसे हमें दस मिनट के लिए ढककर आप इसे रेस्ट करने के लिए रख दीजिए। तब तक हम इसकी चटनी तैयार कर लेते हैं। इसकी चटनी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पे फ्रेश धनिया। इसके बाद मैंने लिया है रोस्टेड गार्लिक लहसुन, थोड़े से टुकड़े डाला है मैंने अदरक का, तीन ले रही हूँ यहाँ पे हरी मिर्च, एक टेबल स्पून ले रही हूँ यहाँ पे मैं नमक, और एक टेबलस्पून यहाँ पे मैं ले रही हूँ जीरा। इसके बाद तीन टेबलस्पून यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दही। एक टेबलस्पून मैं डाल रही हूँ यहाँ पे चाट मसाला। और एक टेबलस्पून यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ऑयल। आप जो भी ऑयल खाते हैं आप वो डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें इसका मैं एक फ़ाइन पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए, चटनी जो है एकदम रेडी है। ये बहुत टेस्टी बनती है, आप इस तरह से बनाकर देखिए एक बार। यहाँ पर मैंने एक तवा गरम कर लिया है। तवा जो नॉर्मली हम घर में यूज़ करते हैं, लोहे का तवा, ये वो है आयरन तवा। इस पर मैंने डाला है एक टेबल स्पून ऑयल। इसे अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए। अब इस पर आप एक कलछी डाल दीजिए बैटर जो हमने तैयार किया था और इसे इस तरह से अच्छे तरह से स्प्रेड कर लीजिए। गैस की फ्लेम को आपको यहाँ पे स्लो रखना है और इस तरह से एकदम इसे पतला सा स्प्रेड कर लीजिए। जब ये थोड़ा थोड़ा सा ड्राई होने लग जाए तो इस पर डालिए आप ऑयल या फिर बटर। इसे अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए और इसे हम पलट लेंगे यहाँ पे। देखिए थोड़ा थोड़ा सा ब्राउन होने लग गया है। तो अब हम इसे दूसरी साइड से भी थोड़ा सा सेक लेंगे। तो इसे इस तरह से निकाल लीजिए, बहुत ईजिली निकल जाएगा। और थोड़ा सा हमें इसे दूसरी साइड से भी पका लेना है, इसे सेक लेना है। ये देखिए दोनों साइड से ये सिक चुका है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए चटनी के साथ। और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए हमारा जो डोसा है मूंग दाल का वो रेडी है या फिर चिला। आप इसे एंजॉय कीजिए। मैं मिलती हूँ।